है गाइस ओलकाम बैक टो रिक देव एंड इन इस वीडियो आपके लिए प्री बेस्ट मार्ट वाच अंदर थी थाउजन रूपीज और पहले भी हम एक स्मार्ट वाच की वीडियो बना चुके हैं जो कि मेरे चैनल पर अभी एवलेवल है और जिसके अंदर मैंने दो हजार और आने वाला वेस्ट वाच बताया था बट इस वीडियो के अंदर मैं 1000 रुपे ज़ादा जोड़के थीन वेस्ट मार्टस अवाज बताऊंगा। जो कि आप आज का fr कर सकते हैं वीडियो को पुरान तक देखना इस वीडियो का अंदर सभी स्मार्टवाच का डिटेल्स बाई डिटेल्स आपको पता चलने वाला है और आपके लिए कौन सा स्मार्टवाच बहतर है वह भी हुआ आपको वीडियो के अंध में जाके जरू समझाऊंगा यह बात क देख सकते हैं काफ़ दा बहतरीन डीजाइन का अंदर आप को स्माडवाच देख नीग को मिल जाता है इस्माडवाच का अंदर आपको काफ़ी सारे color variant देखने को मिलता है आपको almost 5 color variant देखने को मिलता है जिसकी माधधम से आप इस smartwatch को operate कर सकते हैं और उसके साथ साथ time बगरा देख सकते हैं इस smartwatch का अंदर आपको Bluetooth support देखने को मिलता है जिसकी माधम से आप इस smartwatch पे Bluetooth calling भी कर सकते हैं इस smartwatch पे आपको 30 से ज्यादा sports mode देखने को मिलता है जैसे कि SPO2, heart rate monitor जैसे आपको sensor इस smartwatch का अंदर भी देखने को मिल जाता है दोस्तों इस smartwatch का अंदर AI voice assistant आप Google assistant या फिर Siri LX जासे voice assistant का भी इस smartwatch का अंदर यूज़ कर सकते हैं अगर overall देखा जाए तो काफे दा बढ़िया pacification प्रवाइड करता है और battery life का अंदर इस smartwatch है आपको almost 10 day का battery life प्रवाइड करता है यानि आप अगर एक बार चार्च कर लेते हैं तो आपको 10 दिन तक इस smartwatch है वो battery backup भी प्रवाइड करने वाला है अगर देखा जाए तो काफे दा बढ़िया pacification प्रवाइड करता है और इस smartwatch का प्राइजिंग आपको Amazon.in पे 2,999 रुपे प्राइस का अंदर देखनी को मिलता है और इस प्राइस का अंदर मेरे खाल से काफे दा बढ़िया smartwatch भी निकल का जाता है और इस smartwatch का अंदर आपक देख सकते हैं मेरे खाल से smartwatch का डिजाइन काफी लोगों को पसंद भी आने वाला है जो smartwatch है color variant पर आपको काफी सारे color variant देखनी का मिलता है और टेकनिकल पेसिविकेशन पे इस smartwatch पे 1.75 इंच का HD प्लस का डिस्प्ले अलुमिनियम का बोडी देखने को मिलता है साथ से भी ज़्यादा का sport mode आपको प्रोवाइड किया गया है सेंसर का अंदर SPO2 sensor, heart rate monitor जैसे sensor आपको smartwatch के अंदर प्रोवाइड किया गया है उसके साथ साथ जो smartwatch है वो calling को भी support करता है और SMS reply जासे pacification भी smartwatch का अंदर प्रोवाइड किया गया अगर overall देखा जाए तो सभी तरह का pacification smartwatch का अंदर प्रोवाइड किया गया है और water registration पे भी smartwatch का अंदर थोड़ा बहुत ध्यान दिया गया है जहां पर आपको IPX68 का water probe registration प्रोवाइड किया गया है अगर overall देखा जाए तो इन सभी बातों को इस smartwatch है काफे दा बढ़िया निकल का आता है और इस smartwatch का अंदर भी आपको एक साल का warranty देखनी को मलता है और इस smartwatch का pricing है Amazon.in पे 2999 रुपे सो मेरे खाल से इस smartwatch को भी आप जरूर देख सकते हैं और इस smartwatch का base discounted by link भी आने आपको निचे description पे प्रोवाइड कर दिया है लिस्ट नंबर वन smartwatch is boat extend बोट इंडियार मर्केट पे नंबर वन ब्रैंड है अक्सेसरीस की मामले में और आप सभी जानते है बोट का पूडक्ट का अफे दा बड़ी भी रहता है और बोट एक्स्टेंड इस smartwatch का design आप देख सकते हैं काफे दा बहतरीन डिजाइन है और इस smartwatch का अंदर जो build quality प्रोवाइड किया गया है वो भी काफे देबड़ी है इस smartwatch का अंदर technical pacification पे 1.69 इंच का HD plus का display प्रोवाइड किया गया है से चलने वाल है और अगर बात करें इस smartwatch की battery life की बार में आपको single charge का अंदर almost 14 day का battery life इस smartwatch का अंदर प्रोवाइड किया गया है और voice assistant का अंदर Amazon Alexa calling का support और SMS reply का भी support इस smartwatch का अंदर प्रोवाइड किया गया है अगर देखा जाए तो इस smartwatch का भी आप बाय कर सकते हैं आपका price अगर almost 3000 रुपे के आसपास है और जो smartwatch है 3000 रुपे के अंदर Amazon.in पे top selling smartwatch के list का अंदर number one position का अंदर आता है तो दोस्तो यही था कुछ 3 smartwatch जो की आप बाय कर सकते हैं आईनों आप बहुत लोग पूछेंगे कि हम इस price segment पे कौन सा smartwatch को consider करें तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी smartwatch का design कही ना कहीं आपको different देखने को मिल देगा तो आपका मन के हिसाफ से आपको जो design पसंद आता है उस design को आप बाय कीजिए और लगभग जो पेस्वी के सेन है वो similar सा आपको देखने को मिलता है बट मेरा recommendation मानेंगे तो मैं आपको board extend smartwatch को suggest करूंगा क्योंकि जो smartwatch है Amazon.in का अंदर number one selling smartwatch के अंदर निकल का आता है और यह जो smartwatch है board जैसे branding के तरफ से भी आता है तो कही ना कहीं है जो smartwatch है 3000 रुपे का अंदर आपके लिए काफ़े दब बढ़ी है smartwatch निकल का आ जाता है तो मेरा recommendation यह है कि आप इस price segment के अंदर board extend smartwatch को buy कीजिए बाकि आपके हाथ में है कि आप कौन सा smartwatch को buy करते हैं फिलाल दोस्तों आचकी वीडियो में इतना ही मैं विलताफस एक new वीडियो पर तब तक लिए अपने ख्याल से ज़रूर रखिएगा